जय श्री राम मित्रों, भारत के बहुसंख्यक समाज का, भारतीय संस्कृति का अपमान करने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। इस लिस्ट में अब नया नाम जुड़ चुका है Priyansh Kaushik का। यह व्यक्ति एक Stand-up Comedian है। कुछ दिन पहले अपने एक कॉमेडी शो के दौरान इसने गौमाता का उपहास किया, गौमाता की सेवा करने वालों का मजाक बनाया। इसने कहा कि गाय यदि माता है तो सांड को चाचा कहकर तो पुकारा ही जा सकता है। कसम लो कि वो सारे लाल रंग के कच्छे जला डालोगे जो कि सांड को तकलीफ देते हैं। गौ माता की जय हो, बैल पापा की जय हो। और इसी तरह की अन्य कई बातें बोली हैं इसने। इन बातों से आहत लोगों ने, गौरक्षकों ने जब इसका विरोध किया तो ये प्रियांश नाम का व्यक्ति क्षमा मांगते हुए एक वीडियो रिलीज करता है। लेकिन ये क्षमा नहीं है, बल्कि इसमें भी वो जो कहता है उससे स्पष्ट होता है कि वो अपनी बातों पर कायम है। पहले आप उसका ये क्षमा वाला वीडियो सुनिए, फिर आप समझ जाओगे मैं क्या बता रहा हूं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Priyansh Kaushik है और मैं एक Stand-up Comedian हूँ। और रिसेंटली मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने गौ माता यानी गाय और नंदी बैल के बारे में कुछ बातें कही थी, जिससे हिंदू समाज के कई लोगों को काफ़ी ठेस पहुंची है। तो मैं उन सब लोगों से दिल से हाथ जोड़ के क्षमा मांगना चाहता हूँ कि दोस्तों गलतियाँ हो जाती हैं, आप लोगों को जो फील हुआ, मेरा इरादा वो नहीं था कि मैं आपको हर्ट करूँ या किसी की भावनाओं के साथ खेलूँ, बट फिर भी अगर आपको हर्ट हुआ तो मैं आपको सॉरी बोलना चाहूँगा दिल से। और ये भी आपको आश्वासन दूंगा कि आइंदा से मैं कभी किसी धर्म के बारे में कोई टिप्पणी नहीं करूँगा। और एट लास्ट यही बोलूँगा कि जितनी गायें आप लोगों की माता है उतनी ही मेरी भी माता है। गाय को मैंने भी माता से कम नहीं माना दोस्तों, मैं भी गाय को माता मानता हूँ और बैल को भी हमें पिता स्वरूप मानना चाहिए, नंदी बैल को भी हमें पिता स्वरूप मानना होगा। गौ माता की जय, भारत माता की जय।
मतलब सुना आपने, बात बताइए क्या ये क्षमा याचना कही जा सकती है? वैसे मित्रों ये प्रथम बार नहीं है। munawar faruqui और kunal kamra नाम के Stand-up Comedian भी बहुसंख्यकों की आस्था को इसी प्रकार से रौंद चुके हैं। आप सभी जानते होंगे इनके बारे में। आप जानते हो बार बार ऐसा क्यों होता है, बार बार हमारी धार्मिक भावनाओं से खिलवाड़ क्यों किया जाता है? इसका सीधा सा उत्तर है प्रसिद्ध होने के लिए, फेमस होने के लिए। हिंदुओं का कितना भी मजाक बनाओ, कोई आपको कुछ नहीं बोलने वाला, कोई आपको दंडित नहीं करेगा, आप फेमस भी हो जाओगे। जबकि इसके विपरीत अन्य धर्मों का मजाक बनाया तो आपका सर तन से जुदा कर दिया जाएगा, कोई बचा भी नहीं पाएगा। यही कारण है कि निर्भय होकर बार बार भारतीय सनातन धर्म पर ही लोग प्रहार करते हैं। मित्रों, इसे रोकने के लिए आवश्यक ये है कि किसी की भी धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाले को कठोर से कठोर दंड दिया जाए, सजा के प्रावधानों को और कठोर कर दिया जाए। जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है वो असीमित नहीं हो सकती। कॉमेडी के नाम पर भारतीय संस्कृति का उपहास उड़ाने का अधिकार किसी को नहीं दिया जा सकता। कॉमेडी करने के लिए अन्य पचास विषय हैं, किसी की धार्मिक भावनाओं को आहत करना कहां तक उचित है?
बाकी मित्रों, आप सभी इस विषय पर क्या सोचते हैं और इस व्यक्ति ने जो माफी मांगी है इससे आप किस तरह देखते हैं, वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सियाराम, जय मां भारती।